हेलो दोस्तो मेरा नाम है अकाश और आप देख रहे हैं Unlimited ग्यान और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपकी LAC Policy का प्रीमियम आपके LAC Agent ने टाइम पे डिपोजिट करा दिया है या नहीं करा दिया है तो बिना किसी देरी क शुरू करते हैं तो दोस्तो कई बार ऐसा होते हैं कि हम LAC Policy का प्रीमियम अपने LAC Agent को टाइम पे दे देते हैं लेकिन कभी कभी जो हमारा LAC Policy का प्रीमियम है वो हमारी LAC Policy में डिपोजिट ही नहीं होता है या कई बार ऐसा भी होता है कि LAC Agents जो होते हैं वो LAC Policy का प्रीमि और कितने amount से आपका deposit हो रहा है तो उसके लिए सबसे पहले आपको एक option मिलता है policy premium paid statement का तो वो आप LAC branch में जाके ले सकते हैं LAC branch में जाके आप वहाँ से free में policy premium paid statement डिकलवा सकते हैं और उसमें देख सकते हैं कि आपका premium कितना deposit हुआ है और कितने time period पर जमा हुआ है उससे आप जान सकते हैं कि आपका LAC agent time पे आपके premium की payment कर रही है या नहीं कर रही है और जो लोग LAC की branch में नहीं जा पा रहे हैं उनके पास एक option है online का वो www.lic.in पर जाके अपने customer portal पर login कर सकते हैं और वहाँ से जान सकते हैं अपनी premium paid statement की बारे में वहाँ से premium paid statement डाउनलोड कर सकते हैं उसमें आपको सारी detail मिल जाएगी कि कब-कब और कितने amount से आपका premium deposit हुआ है वो facility भी आपको बिल्कुल free मिलती है उसके लिए आपको LAC customer portal पर register करना होगा LAC customer portal पर register कैसे करना है उसकी वीडियो आपको i button पर मिल जाएगी वहाँ पे जाके आप LAC customer portal पर registration कर सकते हैं और जान सकते हैं premium paid statement की बारे में उसके लावा आप LAC customer portal से ही online अपने premium की payment कर सकते हैं उसके लिए आप अपने debit card या credit card से online अपने premium की payment कर सकते हैं और जो भी आपने payment की हैं उसकी रसीद आपकी email पे आया जाती हैं जो कि आपके पास proof होगा कि आपने premium की payment कर दी हैं उसके लावा पेटियम से भी अपनी LAC policy की किस्त भर सकते हैं पेटियम से आपको किस्त कैसे भरनी है अपनी LAC policy की उसका link आपको वीडियो का उपर i button पे मिल जाएगा वहाँ से आप वीडियो देख के जान सकते हैं कि Paytm से आपको अपने LEC Policy की premium को कैसे पे करना है उसके लिए कोई भी वहाँ पर extra charge नहीं लगते हैं वही अपने debit card और credit card का यूज करके या अपने Paytm balance का यूज करके बिना किसी extra charges के आप अपने premium की payment कर सकते हैं तो उमीद करता हूँ अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपको premium paid statement कैसे लेनी हैं और कैसे आप चेक कर सकते हैं कि आपका premium time से deposit हो रहा हैं या नहीं हो रहा हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो like जरूर कीजिएगा क्योंकि इससे मुझे motivation मिलती है कि मैं आपके लिए नए नए वीडियो लाता रहूँ और ऐसी ही वीडियो अगर आप चाहते हैं तो हमारी चैनल को subscribe कर सकते हैं ताकि latest वीडियो आप सभी को मिलती रहें प्राइब कर सकते हैं